India को जितना भी क्रूड ऑयल का सप्लाई लगता है उसका 85% वो दुनिया से इंपोर्ट करता है, और इसमें भी जो मिडिल ईस्ट के कंट्रीज हैं उसका शेयर जनरली बहुत ज्यादा रहा है। लेकिन हमने नोटिस किया रशिया यूक्रेन वॉर जब से स्टार्ट हुआ तब से बहुत सारे वेस्टर्न कंट्रीज ने रशिया के ऊपर सैंक्शन लगा दिए, कोई कंट्री तेल नहीं खरीद रहा, प्राइसेस को लेकर एक प्राइस टैग लगाया गया है कि इससे कम में तो खरीदना ही नहीं है। तो ऐसे टाइम पे हमने नोटिस किया रशिया अपना ऑयल डिस्काउंटेड प्राइस में ऑफर कर रहा था स्पेसिफिकली टू इंडिया, और इंडिया ने शुरू किया कि हम रशिया से अब तेल बहुत ज्यादा खरीदेंगे। लेकिन अब इंटरेस्टिंग मोड ये आया है, रीसेंट न्यूज कहती है कि इंडिया ने रशियन ऑयल में अब रिडक्शन कर दिया है। अब मिनिस्ट्री से सवाल पूछे गए, हमें तो डिस्काउंट में मिल रहा था, आप खरीद भी रहे थे, एकदम से क्या प्रॉब्लम आई? बहुत सारे लोग कहने लगे शायद पेमेंट को लेकर कुछ इश्यूज हैं। लेकिन मिनिस्ट्री ने जवाब दिया है कि रशिया जितना डिस्काउंट पहले ऑफर कर रहा था अब वो उतना ज्यादा डिस्काउंट ऑफर नहीं कर रहा, और क्योंकि मार्केट इकोनॉमी में हम जहां से सस्ते में मिलेगा वहां से हम तेल खरीदेंगे। तो दिसंबर मंथ की बात है, 16 से 22% का डिक्लाइन देखा गया रशियन ऑयल में। और वही हमने देखा जो सऊदी अरेबिया से हम ऑयल खरीदते हैं उसमें 4% हमने बढ़ोतरी कर दी। इतना ही नहीं, जो साउथ अमेरिका में कंट्री है वेनेजुएला, जिसके पास क्रूड ऑयल के सबसे ज्यादा रिजर्व है दुनिया में, उस वेनेजुएला से भी हमने तेल इंपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया है, रिज्यूम कर दिया है, पहले भी खरीदा करते थे हम। अब अगर आप प्राइस ट्रेंड देखोगे, रशिया से जो भी ऑयल हम खरीदा करते थे, तो 2022 के अप्रैल मंथ में आप ग्राफ देखो कहां है, और वही 2023 का जनवरी मंथ, फिर अप्रैल आते आते जुलाई आते आते प्राइस बहुत ज्यादा कम हो जाता है। तो this is the timeline when we actually started Russian oil a lot. लेकिन बाद में आप देख रहे हो अभी जो रीसेंट ट्रेंड है वो 84 डॉलर्स पर बैरल तक पहुंच चुका है। अगर आप ये वाला फेज देख रहे हो जब प्राइसेस कम है, डिस्काउंट मिल रहा है, वो कितना डिस्काउंट है? तो एक्चुअली पूरे मार्केट के कंपैरिजन में रशिया हमें 20 डॉलर पर बैरल कम प्राइस में आपको क्रूड ऑयल प्रोवाइड कर रहा था। इसका आपको फायदा क्या हुआ? हमें फायदा हुआ 2023 में पहले 9 मंथ्स में हमने 2.7 बिलियन डॉलर्स बचा लिए, इतना पैसा बच गया। लेकिन अभी जो प्राइस बना है, अब अभी मैंने कितना प्राइस कहा, ऑलमोस्ट 84 डॉलर्स पर बैरल ये प्राइस चल रहा है। वैसे देखा जाए तो सऊदी अरेबिया के कंपैरिजन में अभी भी सस्ता है, लेकिन इंडिया इराक से भी बहुत सारा तेल खरीदता है और इराक का, इराक का और ये प्राइस ऑलमोस्ट सिमिलर है, ऐसा हम कह सकते हैं। Look at this particular graph, इसमें दिखाया गया कि सबसे ज्यादा शेयर 2023 के अक्टूबर मंथ में रशिया का था 32%, लेकिन सेकंड नंबर पे आप देखो इराक है, फिर Saudi Arabia, UAE, Nigeria and then USA.
आज के टाइम पर आप देखो रशिया और इराक का जो इंपोर्ट है हमारा वो ऑलमोस्ट सिमिलर है 21 परसेंट। तो कहीं ना कहीं हम फिर से मिडिल ईस्ट की तरफ शिफ्ट कर रहे हैं। और ठीक से देखो Iraq, Saudi Arabia and UAE, तीन मिडिल ईस्ट के countries, overall 45% of our import is from these three countries. तो मिडिल ईस्ट का इंपॉर्टेंस हमेशा बनता रहता है, ये हमें दिखाई दे रहा है। एक और चीज जो इसके रिलेटेड इंपॉर्टेंट बन जाती है वो ये कि आज के टाइम पर मिडिल ईस्ट बहुत ही बुरे फेज से गुजर रहा है। पहले तो हमास और गाजा में जो कुछ चीजें हो रही है उसकी वजह से प्रॉब्लम्स है। अभी रिसेंटली रेड सी को लेकर बहुत ज्यादा अलर्ट्स निकलने लग गए। हमने देखा कि कैसे हौती रिबेल्स जो है, जिसको ईरान बैक करता है, उन्होंने जो भी कमर्शियल वेसल्स हमारे अरेबियन सी में गुजरते हैं उन पर अटैक करना स्टार्ट किया। उन्होंने अटैक किए, ये जो बाब अल मांडेब का रीजन है, ये आप देख सकते हो मैप, ये इंडिया है और यहां जैसे ही आप आते हो ये मिडिल ईस्ट का रीजन, और यहां आप देखो इस रीजन को हम कहते हैं बाब अल मांडेब। यहां से बहुत सारे वेसल्स गुजरते हैं। प्लीज अंडरस्टैंड, इसी तरफ आपको सुएज कैनाल दिखेगा। तो इन्होंने ऐसे अरेबियन सी के एरिया में जब आप नोटिस कर रहे हो कि हौती रिबेल्स एकदम से एक्टिव हो रहे हैं, तो थोड़ा सा डर भी बना हुआ है कि कहीं एकदम से हमारा ऑयल का सप्लाई रुक तो नहीं जाएगा। तो इंडिया का कहना है कि हम अपने ऑयल सप्लाई को अब डाइवर्सिफाई करेंगे, हम जहां जहां से तेल खरीद सकते हैं हर जगह से अब हम खरीदने वाले हैं। Please understand, even Suez canal भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि दुनिया का 12% ट्रेड इसी रीजन से गुजरता है। इंडिया भी बहुत सारा अपना ट्रेड यहां से करता है। तो ये रीजन अनस्टेबल है और क्रूड ऑयल का सप्लाई को लेकर इंडिया आज के टाइम बहुत ज्यादा सतर्क है। इसके रिलेटेड और कोई अपडेट आती है तो फिर कभी किसी वीडियो में हम जानेंगे। तब तक के लिए thank you so much for watching this video.